गुद्मानिंग स्टुडन्ट कल चैप्टर नमबर टू खी अंदर हम लोग ने टूफल सॉल किये, ग्राफ वाले क्वेशन सॉल किये, वनवर्ड सॉल किये भी हम लोग M.C.Q. अंदर आए थे M.C.Q. के अंदर समसे लास्ट में हम लोगों ने 51 नमबर तक सॉल किया, कौनसे नमबर तक भाई? 51 नमबर, चलो, आए हम लोग 52 नमबर के अंदर, तो लिखो पहले क्वेशन लिखो If the, if the zero of, if the zero of cubic polynomial, Px is equal to A.X.Q. प्लॉस B.X. स्क्वेर, प्लॉस C.X. प्लॉस D. R, R, अलफा, बीटा, एंड गेमा, अलफा, बीटा, एंड गेमा, इसको अपने साथ में रखना, यानि कि पता चल जाएगा मैं क्या हो रहा हूँ? Then, then, वन अपोन अलफा, प्लॉस वन अपोन बेका, प्लॉस वन अपोन गेमा, इसको अगेमा, इसको अलफा, जाएगा, तो शुदन, यह cubic polynomial है, कोनसी polynomial भई? क्योबिक, IMP करो MCQ को, बरबरे हमारे पास क्योबिक पोलिनुमियल के मैंने आपको तीन फ्रमिला लिखवाए, फर्स्ट फ्रमिला कोंसा था बैए, आलफा प्लस बीटा प्लस घेमा, तो उसका फ्रमिला क्या बनता था, माइनस बी अपोन ए, सेकड लिखा, आलफा इट्टो बीटा इट्टो घेमा, उसका फ्रमिला बनता था, माइनस डी अपोन ए, और थाड़ नमबर हम लोगों ने लिखा, कि भाई, आलफा बीटा प्लस बीटा घेमा, प्लस घेमा अलफा, उसका फ्रमिला क्योंसा था बैए, सी अपोन ए, बरबरे, उसका फ्रमिला क्योंसा था बॉड के दर आएंगे चलों सब्सक्राइब तो यापर आपको नहीं पड़ेगा वे एलसी मिस्का एका आलफा मीटा गेमा इतीनों का एलसी मीटा निकार अलफा बीटा घेमा बनता है चौरा वटिकलाए किना पड़ेगा इसके रीचे आलफा ने कौन नहीं है पीटा गेमा इसको क्या करेंगे मल्टिप्लाइब करेंगे मीटा गेमा से चलो इसके नीचे मीटा है तो किसे मल्टिप्लाइब करेंगे आलफा गेमा से और प्लॉस इसके नीचे गेमा है तो किसे मल्टिप्लाइब करना पड़ेगा वे आलफा गेमा अब जड़ा उपर करो तो उपर क्या बना गणा इसको चरहां अरेंज कर देते हैं अरेंज लेके अलषा मीटा प्लस मीटा त गयेमा प्लसर अलज क्या बनेंददड हबें अलफा मीटा ज़रद को उपर वालेका फर्मिला रख़सें कौन सा भए C अपोन A बंता है और नीचे वारे का फर्मिला आल्फा मीटा घ्रमा का फर्मिला माइनस B अपोन A ये ए उड़ गिया तो हमारा अंसर कौन सा भए C अपोन D आएगा तो अप्शन में ये कौन सा भए B वार बंबे नंबर का अंसर आएप ए कर देना इसको कौर्दियर अपर्ड करा नो लेगर पिप्टिपिथी नंबर If alpha and beta are the zero of, if alpha and beta are the zero of, polynomial, Px is equal to 6x minus 7x minus 3. Then, then, 1 upon alpha plus 1 upon beta is equal to blank. चलो शुरणट, 1 upon alpha भी यह वाना किया वैसे करना है, कि पहले, तब है 1 upon alpha plus 1 upon beta, यानि कि इसका LCM क्या बनेगा भी? alpha, beta. क्या बनेगा भी? बनेगा तो पर क्रोस मर्टीफ बैकर दो, क्या बनेगा भी? beta plus alpha. अब, alpha plus beta, quadratic polynomial के लिए, alpha plus beta का formula कौन सा? minus b upon it. और alpha into beta का formula कौन सा भी? c upon it. यह कट हो गया, आया कौन सा भी? minus b upon c. तो देखो शुरणट, यह भी अउसे कि में पेपर में आ सबता है. सुननों पहले, तब है, for the quadratic polynomial, px is equal to, या पर उसका standard फर्म होगा, a square plus bx plus c, 1 upon alpha plus 1 upon beta is equal to blank. यह बड़की exam में आ चुका है. आपी लिख डालाँ, दो लाएं छोड़के लिख लिख डालाँ, अभी इस चांसर लिख डालाँ है, लिख डालाँ है नए mcq, तब है, for quadratic polynomial, px is equal to, ax square plus bx plus c, 1 upon alpha plus 1 upon beta is equal to blank. तो, 1 upon alpha plus 1 upon beta का अंसर क्या है या बड़की? minus b upon c, या पर calculation हमारे पास है, जुसरी बार ख़तने की कोई ज़रुड़ार नहीं है, चलो अभी सांसर लिखे, तब है, minus b upon c, चलो, b कितना है आप और minus 7, फ़र value लिखे, a is equal to 6, b is equal to minus 7, c is equal to minus 3, चलो, polynomial value रखे दे, तो minus, minus 6, और अपोन में, क्या आएगा बढ़े, minus 3, minus minus 3, बढ़े to the 6, आंसर आपका कितना बढ़े, minus 2, sorry, b minus 7 है बढ़े, b कितना है बढ़े, minus 7, यहीं, minus minus 3, आंसर आपका आएगा, minus 7 upon 3, आएगा आएगा आँसर, minus 7 upon 3, c4 चिन्ना है आपका कितना बढ़ेगा, चल, अब ज़रा match the following में जाते है, match the following, चल, फर्स्ट नमबर में, क्या है बढ़े, root 3, x square, minus root 7, x, plus root 2, सामने ए नमबर का option है, it is polynomial, और b नमबर का option है, it is not polynomial, मैंने आपको तीन रूल सिखाएगे, याद आता है, अगर x वाले टर्म, root में आती हो तो वो polynomial नहीं बनेगे, second number, x की degree, fraction होगी, वो कभी भी polynomial नहीं बनेगे, और third number, अगर upon में x आता हो, वो कभी भी polynomial नहीं बनेगे, हमारे simple rule से, तो देखो तो, यापर कही पर भी x root में आता नहीं है, बरबरे, second number, x की degree, fraction में भी नहीं है, और पोली नोबिय में x अकोन में भी नहीं आता, याद इसका अंसर क्या बनेगा, भई, it is polynomial, ए नमबर का अंसर बनेगा, क्लिया, चलो, 55 नमबर देखो, कभई x क्यों है, minus 2x minus 1, अब घ्राप के बारे में पुछाए, बरबरे, कभई फर्स नमबर है, फर्स नमबर जो है वो क्या है, में आपका parabola open it downward, मीचे नी तरब, मीचे यानि कि downward, और मीचे वाला ये parabola open it upward, theory अच्छे से prepare की होगी, तभी तक आपने answer भी लिख दिया होगा, मैंने क्या सिखाया था, अगर x square का coefficient positive हो, तो parabola upward open होगा, और x square का coefficient negative हो, तो parabola downward open होगा, यहाँ पर देखे, x square वाली term positive है, यानि कि b नमबर का answer आएगा, कौन सा आएगा भई, बी नमबर, parabola open at, क्या एगा होगा, अपकोवड, चलो 56 नमबर, 3x plus 4, यह linear polynomial है, कौन सी यह भई, तो इसका, पहले तो option के साबने लीख दो, कबहें, फर्स नमबर, लगभग आपको आचुका होगा, द्रिघार्थ बहुपदी छे, इसको क्या बोलते है, वह quadratic polynomial, सेकंड नमबर, सूरेक, सूरेक को क्या बोलते है, linear polynomial, और थर्ड नमबर, अचण, अचण को बोलते, constant polynomial, बरबरे, चलो, फर्स नमबर में, match the following में क्या हैगा, वह ब, target is linear polynomial, और सेकंड नमबर में, टू डिग्री है, तो answer क्या हैगा, A, it is quadratic polynomial, चलो, 57 नमबर में जाए, चलो, 57 नमबर, कबहें, polynomial है, और सामने, क्या है, वहे, sum of 0, चलो, फर्स्ट polynomial, x square plus 3x plus 2, चलो, उसमें, sum of 0 ले, तो, alpha plus beta, पहले तो, kbc की value लीटड़ागो, उसके दर, a is equal to kya मनेगा, वहे, 1, b is equal to 3, c is equal to 2, चलो, इसका alpha plus beta, क्या मनेगा, वहे, minus b upon a, t is equal to kya मनेगा, वहे, minus 3 upon 1, t is equal to answer, क्या मनेगा, वहे, minus 3, तर्स्ट वाले में, answer क्या आएगा, आपका c, 2, चलो, second number ले, फूसमें, लीखे, चलो, a is equal to second way, 1, b is equal to 2, और c is equal to minus 3, चलो, इसका alpha plus beta करे, डाइरेक्टी answer ले, तो, इतो, ओरली आपका आना चे, minus 2 upon 1, t is equal to kya मनेगा, वहे, minus 2, यालिके, बी नमबर के साथ match होगा, हो गया, क्यारके, चेप्टर नमबर 2, complete, बराबरे, चलो, चेप्टर नमबर 3 का heading डालोगे, चेप्टर नमबर 3, linear equation, linear equation into 2 variable, student, पहले सी थोड़े theory देखले, जैसे chapter 2 की theory देखले, वैसे chapter 3 की theory देखले, तो, mcq solve खरना, हमारे लिए एकदम easy बन जाए, केसा बन जाएगा बैए, easy, बराबरे, चलो, फस्त लिखो, the standard form of, the standard form of linear equation into 2 variable, the standard form of linear equation into 2 variable, is 15 बैए, ax, plus by, plus c, is equal to 0, बराबरे, शोडर, अब जरा इक चीज समझ लो, के बाई, आप लोगों ने पूरा chapter 3 solve किया, चार-चार मेथोड से किया, ग्राफिकल मेथोड के, second number elimination method, third number substitution method, fourth number cross multiplication method, ये हरे टाइपी सम में, दो-दो equation आते, कितने equation आते थे बैए, दो-दो equation, याले कि अगर दो-दो equation अगर दो-दो equation अगर को लिखना, अगर क्या लिख सकते बैए, a1x plus b1y plus c1 is equal to 0, और second number ग्या लिख सकते बैए, a2x plus b2y plus c2 is equal to 0, लिख सकते हैं, आँबास दो-दो equation अगर के coefficient अगर के, कोफिशन कौन से, a2, b2, c2, इसके उपर से बहुत सारी चीज़े हमें समझ नहीं, कि भाई, उसका solution कैसा होगा, बराबर है, तो अब heading डालो, solution of, solution of equation, solution of equation, कोई भी दो equation आपके पास होगे, और उसमें लिखा होगा, इसके solution कौन से होगे, तो कोई भी linear equation को तीन टाइप के solution होगे, अभी दीन statement लिखवाता हो, उनको खास ध्यान रखना है, कभई लिखो, नमर उभाद, कभई इस, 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 A1 upon A2, is not equal to, B1 upon B2, is not equal to, C1 upon C2, कभई आप ख्यार करते होगे, A1 upon A2 करते हो, C1 upon B2 करते हो, C1 upon C2, बत तीनो के आशर सेम आते नही है, then, then, the linear equation have a unique solution, have a unique unique को क्या बरते हैं वही, one and only one, बरबर है unique साधियो साथ, बरते हैं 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 बरते इस नाँ एक्वर्ड टो सी वन अपॉन इक्वर्ड पॉन होता नहीं है तो ऐसे इक्वेशन को भास रखोंगे इसको रखोंगे इनमेंसे कोई एक अलग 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 आग अंदर आपको पेपर यंदर मिलने वाला है then the linear equation, then the solution of equation is empty set, is empty set, empty अवाज अच्छे से आलेगे हैंना विडियो के इंदर, कांड भड़ जाया से चौल, थर्ड नम्मा, if a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2, यालेका आपकों कम्पेरिजन करते हो, यवार अपन a2 गांसर, यवार अपन b2 गांसर, यवार अपन c2 गांसर, यवार इक्वल हो जाते, then, then the solution of equation कि इस इन फाइटेंट इस या तो इन फाइटेंट इन सकती हो यह तीन या रखेंगे पहुत सारे अने सीक्यों आएंगे हम लोग solution करेंगे तब true false आएंगे बराबर ये blank आएगी तो इसके उपर से याद रखना है बराबर ये solution की चर्चा की किसकी चर्चा की भैई discuss the nature of the solution equation के उपर से second अब आप heading डालो इससे है graph ग्राब तो ग्राब कैसा होगा आपके पास टेपर भी अंदर क्या होगा बैई दो equation होगे और वहां पर blank आएगी तो इसका ग्राब केसे टाइपका होगा बराबरे शुडर तो ये भी इनके उपर मिक्राब अपर अलो इसलिए और है तो ये नौ इवराब वर्पान वेड्यू इसलिए नौ इवरां बादिए वार उखीण Кunaсти थे फेन ऒम्राब ऑन equation R R intersecting line when A1 upon A2 is not equal to V1 upon B2 is not equal to C1 upon C2A तो इक्वीशन का ग्राफ कैसा होगा गाइं इंटर्सेक्टिंग लाइफ छिर्थी रिखाऊ गए समीधन वाले छिर्थी रिखाऊ गए प्यारे क्या आपको ऐसे डाइसा ग्राफ हो गई इसका ग्राफ ऐसा पीपर के एंदर इसका ग्राफ होगा गाइं इंटर्सेक्टिंग लाइं बराबरे चलो सेगन नमबर A1 अपन A2 is equal to B1 अपन B2 is not equal to C1 अपन C2 होता है तो देन ग्राफ हो equation R parallel lines समान तो रिखाऊ कब आई A1 अपन एक बाँके बास equation और एक मार्क में आए क्विश्का ग्राफ कोंसे टाइप का होगा तो आप comparison करोगे, A1 upon A2 find करोगे, B1 upon B2 find करोगे, C1 upon C2, A1 upon A2 और B1 upon B2 का answer सेम हो जाता है, तो उसका graph कौनसा होगा भै, parallel line, कौनसा होगा student, याने कैसे नहीं का graph मिलेगा, दो line ने, एक दूसरे को, कैसी होगी भै, parallel होगी, कैसी होगी भै, parallel, याने कि चार graph हाये एक बार पेपर में, दो equation थे, इसका graph कैसा आउदा, CC method से आप time कर सकते हो, थर्ड number, अगर A1 upon A2 is equal to, B1 upon B2 is equal to, C1 upon C2 होता है, then the graph of equation are co-incident line, क्या बरते हैं, co-incident line, यह आपको दुझरती में करें, समभादी रिखाओ, क्यों अगर तीनों equal हो जाते, तो वो equation का graph, कोंसा में देखाव है, co-incident line, याई ही, एक ही graph होगा, पंसा होगा, यह N line है, यह वाली M line है, यह L, यह वाली M, तो इधर क्या होगा, एक ही line होगा, एक ही line होगी, एक साइड में L, और दूसरी साइड में, क्या है M, तो इधर क्या ही line हो, इनको क्या मुर्थे बिए coincident line, उसमें A upon A is equal to B upon B is equal to C upon C to होगा, पर इसका solution कौनसा होगा, बैए, solution कौनसा होगा, infinite set, अगर एसे दो parallel line है, उल्टे विकान पकड़ा सकते आपको, दो parallel line है, तो उसका जो equation है, वो equation का solution कौनसा होगा बैए, M, टी सेड, और ऐसे cross बना filter set होथी हो, इसका solution वो कौनसा होगा बैए, तो one and only one, कौनसा होगा बैए, one and only one, ले यार, दूसरा लिगो, हाजिया रखने, लेगो, if in a equation, if in a equation, constant term is not present, जो समँ पर गुझे पर अजय करना को पर चोड़ को विशार नो सिर्शना पर इस न देन इस ना पर यह ज़ा अ पिजनार है पासींग प्रू एजिन पासींग त्रो ओर ओर इजिन उसका घ्राप अल्वेज कहा से पास होगा बही ओर ओर इस इन में से पास होगा का से पास होगा भई for example लिखो दो तिन इक्विशन 3x plus 5y is equal to 0 देखो इसमे x present है y present है बड़ constant term नहीं है इसका graph का से पास होगा भई origin में से second लिखो x minus y is equal to 0 यार्ग इसमे constant term नहीं है इसका graph का से पास होगा भई पोरे जिल उगम बिल्दू के बादे उगम बिल्दू मा बिल्द सा प्लेया शोड़ा फेल लिखो if in a equation if in a equation if x is constant जो समिक्राद मा x अचर पालिको तो अचर नहीं होगा नहीं है if in a equation if x is constant then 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 it's graph then it's graph parallel to x axis यह नो आले x axis नहीं समाने लोगा then it's graph parallel to x axis and parallel के नीच अड़लाइं करोगे x axis के नीचे and sorry parallel to y axis sorry शुर्ण गल्थी हो गई parallel to y axis y axis समाने लिखाऊएं and perpendicular to x axis perpendicular to x axis x axis नहीं लोगे like example लिखो कैसे equation हो सकते तबहें 3x plus 5 is equal to 0 2x plus 9 is equal to 0 यह दोनो इपीशव के लिखो अकेला x प्रेज़ने what प्रेज़ने लोगे x यालिक इसका solution पाइड करोगे तो x is equal to क्या मिलेगा लोगे minus 5 upon 3 यालिकी x constant बढ़िया कैसा बढ़िया वही constant इसका graph always क्या होगा वही y axis को parallel सिर्फ याद रखना है paper के इंदर आजाएंगा इसका आएगा कभी the graph of equation 3x plus 5 is a blank तो रख हमारे जिवाद में 5-6 वाटका प्रेज़ना चाहिए कभी equation में y result नहीं है तो graph कैसा होगा वही y axis को parallel and x axis को कैसा होगा वही perpendicular clear दूसरा लिखो if in a equation y is a constant उपर वाले की तरह if in a equation y is a constant then then its graph then its graph is parallel to क्या है वही y constant उद भी आपका इडिया आगया होगा then its graph parallel to x axis and perpendicular to y axis clear student अभी 4-5 लाइन छोड़ दो अगर कुछ नया आया हम लोग solution करेंगे उसके अदर कुछ नया आया तो यहाँ पर उसकी not लिखेंगे बट अगर इतनी not दिमाग में रखोगे कोई भी mcq true false blank one word easily क्या करपा होगे बई solve करपा होगे बराबरे चलो गवजरा हम लोग chapter के अंदर entry मारते हैं बराबरे वाई chapter के अंदर entry खोटे चलो chapter number 3 given statement are true or false चलो first number लिखो the graph हो अभी इसका अंसर फट करके आपको आजाना चीए the graph equation 5x plus 7 is equal to 13 is a is a line parallel to y axis अभी इस मैंने लिखवाया देखवा है equation के अंदर कौन हाजर नहीं है भाई y दिख्था है आप लोगों को y हाजर नहीं है present नहीं है इसका graph कैसा होगा भाई y axis को parallel यारकि अबरा statement कैसा है भाई true statement यारकि कुछ भी करे बगर अगर आप मेरे लिखवाई हुई not को याद रखोगे फट करके true false mcq blank within second में solve हो जाएगा देखलो equation में कौन constant है भाई अकेला x present है x constant है इसका graph कैसा होगा भाई y axis को parallel और कौनसी axis को perpendicular होगा भाई x axis को perpendicular चलो second अबर लिखो if the graph if the graph equation 52 x 52 x minus 48 y is equal to k is passing through origin is passing through origin then then k is equal to 0 अभी मैंने आपको लिखवाया जराब पढ़लो तो क्या लिखवाया मैंने graph का origin में से पास होगा जब कोई equation के अंदर constant term present नहीं होगी यानके यापर k है constant k की बढ़ले में 0 होगा तो इसका graph का से पास हो सकता है बढ़ी origin में से पास हो सकता है यानके हमारा statement है वो कैसा है बढ़ी true statement है यानके k is equal to 0 होगा तो graph का से पास होगा बढ़ी origin में से पास होगा बरबरे चलो थार्ट नहीं पर लीखो 5x is equal to 5x is equal to 2 into bracket y plus 1 1 is not is not linear equation into 2 variable अब जराए equation में bracket ओपर करके देखे तो क्या मनेगा बढ़ी 5x is equal to 2y plus 2 इसको ठाकर इनर लेया है तो 5x minus 2y minus 2 is equal to 0 ये तो क्या है student linear equation है तोर हमे तो ये क्या बोल रहा है में linear equation नहीं है बोलो statement क्रिवयकी false से अवा जानी जी अभी नहीं सुनाई देती है कैसा है statement हमारा false statement क्लिया चला नेक्स नमर लिखो 4 नमर इक्वेशन इक्वेशन 5x minus 3y is equal to 15 इसका सहारा लेना equation लिखने के लिए n 2x plus 3y is equal to 24 have a infinite solution have a infinite solution चला हमारा इक्वेशन कौन सायर भाई दो इक्वेशन लिखने 2x plus 3y is equal to 24 अभी यार करो अभी मैंने आपको 3 statement लिखवाए infinite solution कम बनेगा भाई a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 तीनो इक्वाल बने चला इसमे a1 upon a2 find करे तो क्या बनेगा भई 5 upon 2 चला b1 upon b2 5 करे b1 upon b2 is equal to क्या होता है कि minus 3 upon 3 is equal to क्या होता है भई minus 1 यार्णकि आपर तो क्या होता है जोनों अर्सर सेम बनते नहीं है क्यानकि solution infinite बनने वाला नहीं 7 upon c2 find करने कि कोई जरुरा नहीं बट यहाद आना ची कभी infinite solution के लिए क्राइटेरिया हमारी सर्थ वो सर्थ क्यान से a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 या पर तो even upon a2 और b1 upon b2 का अंसर सेम बनता नहीं यानकि statement कैसा है भई false statement है clear समझ में आता है student कि नहीं आता है अरे हाया ना तो बोलो भै कुछ लोगों को तो जोराता होगा नहीं भै जोरा है उम्हें क्या कर सकता हो कुछ कर सकता नहीं हूँ यह बहुत मज़े आएंगे board की exam के अंदर चलो next लिखो fifth number the graph of equation the graph of equation 3x plus 4y is equal to 24 and x upon 4 plus y upon 3 is equal to 2 is a coincidental line संपाथी को English में क्या बोलते है बैए coincidental line अब चलो अभी मैंने graph के बारे में लिखवाय coincidental line कप बनेगी student जब क्या होगा बैए a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 चलो फाइट करे चलो फाइट करें या बैए a1 upon a2 क्या बनेगा बैए 3 चलो a1 upon a2 3 upon 1 upon 4 ये निचे वाला 4 उपर multiply हो जाएगा कितना होगा बैए 5 चलो b1 upon b2 फाइट करें करें b1 upon b2 is equal to 4 upon 1 upon 3 ये निचे वाला 3 उपर multiply हो जाएगा क्या है बैए 12 चलो c1 upon c2 फाइट करें c1 upon c2 directly आजाएगा 24 upon 2 is equal to कितना होगा 12 अब शुरर्ण ती नो आंसर को देख दो ती नो में क्या बैएगे 12 12 12 या पर क्या होगिया a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 इसका ग्राप क्या बनेगा बैए कोईसिदेंट लाइए statement क्यासा statement है बैए true statement क्यासा statement है बैए true कड़ा बैए true चलो हो गया बैए true false ऐसे solution कर सकते हो आप लो अरे हुंदी तो इलावर अफ़ो लोगो गर्द में नैप्यों सोभी के उपर फटा पड़ गया है चलो next blank आती है बैए लेका लेका the graph of the graph of 6 numbers equation the graph of equation 2x plus 3y minus 9 is equal to 0 and 4x plus 6y plus 8 is equal to 0 is a blank is a blank चल इसका ग्राप केसा बनेगा भे intersecting line बनेगा parallel line बनेगा कि coincident line बनेगा intersecting line कप बनेगा a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2 find करो चलो पता चल जाएगा b1 upon a2 5 करे is equal to 2 upon 4 कर देखो क्या है रवे 1 upon 2 चलो b1 upon b2 5 करो रवे b1 upon b2 is equal to 3 upon 6 is equal to क्या है रवे 1 upon 2 चलो c1 upon c2 5 करें कब है c1 upon c2 is equal to क्या बनेगा रवे minus 9 upon 8 तो यहाँ पर क्या बनेगा स्टुडेंट a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2 यहाँ पर रवे इसका घ्राप क्या बनेगा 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 parallel line बनेगा कि coincident line बनेगा क्यों सा ग्राम बनेगा बैं parallel line क्यों सा बनेगा बनेगा बैं parallel line बनेगा क्लिया समझ्या आता है ना चलो 7 नमबर लेगो 7 नमबर the solution of equation सा पूच ये B1 अपूँटू B1 अपूँटू C1 अपूँटू के फार डिपेंडे वरे 7, 8, 9, 10 आया की कर दो 7 नमबर लेगो दो solution of equation x plus 2y minus 4 is equal to 0 and 2x plus 4y minus 3 is equal to 0 is a blank is a blank तरकिस के solution कौन से टाइप के हो ने चलो फाइड करो आया की कितना भाई 1 upon 3 या पर ख्या कर देखो A1 upon A2 B1 upon B2 का अंसर से इंए तब है A1 upon A2 is equal to B1 upon B2 is not equal to C1 upon C2 बोले इसका solution कौन सा होगा भाई MP-set कौन सा होगा बनेगा की ने बनेगा इसका solution कौन सा बनेगा भाई MP-set बनेगा ऐसे याद रख रख ड़े वो तीम स्केक्टमें पकेट याद कर दें तो होई भी blank, proof or solution easily approach बनेगा रख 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 रखू चला, next question के देचा है चला, कारा next question है same solution मा लिए लिखो the solution of equation the solution of equation S minus 2y is equal to 0 and 3x plus 4y minus 20 is equal to 0 is a blank चलो इसका solution को आप साम मिलेगा चलो ब 1 upon 2 5 करे तो क्या बनेगा बहे 1 upon 3 चलो ब 1 upon 2 5 करे क्या बनेगा बहे minus 2 upon 4 कट फर देख रुक्या बहे minus 1 upon 2 और C1 upon C2 5 करे C1 तो हाजर नहीं है तो क्या बनेगे 0 upon minus 20 is equal to क्या बहे 0 अब जरा देखो तो 3 answer को कोई भी same answer बहें नहीं है तो क्या बनेखेंगे A1 upon A2 is not equal to B1 upon B2 is not equal to C1 upon C2 T no equal 9 इसका solution कौनसा मनेगा श्कूडा unique solution कौनसा मनेगा बहे unique अनन्य unique को बुजराती में है बहे अनन्य आपको भी आना चे ये बुजराती solve करते तो आना चे ये ने चलो वोगे ये वाला solution next equation में जाओ ये आना चे ये फक्ता तब लिगो for equation for equation x plus 2y minus 4 is equal to go y is equal to blank क्या है कि आपको क्या करना है student y को substitute करना है इसको substitute करना है वहे तो y को left side में रखो बाकी सब को right side में ले जाओ चलो एक काम करें पहले फोर को ले जाए तमारा equation क्या मनेगा वहे x plus 2y is equal to 4 फिर x को ले जाए 2y is equal to 4 minus x अब y को बिखारी मना दिना है therefore y is equal to क्या मनेगा वहे 4 minus x अपोन क्या है वहे 2 अग्या answer ऐसा mcqb है बराबर है क्याने के y is equal to blank क्याने के y को क्या करना है वहे substitute करना क्या करने का है वहे substitute कर सकते है substitute कि नहीं कर सकते हो चारब नेक्स नमबर 10 नमबर भी आए एंपी है चारब लिखाओ ये वो गयाना भाई नहीं वाँ लिखाओ 2,3 2,3 is a solution of 2,3 is a solution of equation equation y is equal to mx plus 5 y is equal to mx plus 5 then m is equal to blank के तो 9 standard में आता था क्या है होए हमारा solution sponsor 2,3 इसका बत्तर हुआ x is equal to 2 y is equal to 3 ये काम करें गलती नव हो जैश्टे equation उल्टा लिखे कबहिए mx plus 5 is equal to क्या रिखेंगे y चलो इसमें x और y की वेल्यू रखे तो m into bracket 2 plus 5 is equal to 3 चलो 5 को सामने ले जाए तो 2m is equal to 3 minus 5 2m is equal to minus 2 therefore m is equal to minus 2 upon 2 therefore m is equal to क्या रनेगा भै minus 1 कर पाओगे पेपर में आगे तो अबड़ेगा किन ही अबड़ेगा चार 11 नमबर इसका इंग्लिस बना दो चलो आप लोग लेगो इवर x plus y is equal to 12 and x minus y is equal to 8 then x is equal to blank and y is equal to blank student method of elimination इसका solution कर लो दोनो equation का पाइले क्या गरते है वैं सम डाइरेक का कर गेना चाहा लिखी कि वैं x plus y is equal to 12 दूसरा equation का पाइले बही x minus y is equal to 8 y बाइ बाइ ओड़ेगा 2x is equal to कितना एगा बही 20 therefore x is equal to क्या हो जाएगा बही 10 चरहे x is equal to 10 first equation में रखे दे तो 10 plus y is equal to 12 therefore y is equal to 12 minus 10 therefore y is equal to कितना आएगा बही 2 आगे अंसर कि नहीं आया can you do it आप कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो चरह सेम 10 नंबर के जैसा 12 नंबर है चरह 12 नंबर का question दो इखो देखो एप एप य पूरा चला परे खीर आगे बड़े य तो बोलो कि सर तो दोड़े हड़काई कुट्टे पीछे बड़े चला हो गया है सबको हो गया है ठीक है पानी का बगेट साथ में रबना लेको इफ फाइव थी इस आप इस अलिशन आओ फाइव कॉमा थी फाइव थी एदले फिप्टी थी ना लगता गदेडाओ फाइव कॉमा थी एटले का उचुक तमार बटा को जी ना बगवने आपर मुट्ट बट्ट या पर क्विश्चन के इंदर रखो फाइव कॉमा थी इस अ सॉलिशन अफ थी एक्स माइनस पोर वाई इस इक्वाल तो के देन फाइड देन फाइड देन फैन फाइड कर्डारों एक्स के बटले में क्या रखो कि यक्वाई के बटले में थिग जो फी इटू ब्रेकेट फाइड एड ब्रेकेट फाइड is equal to k. चलो, हाई रिजब 15 minus 12 is equal to k. Therefore, k is equal to कि तर आया है? 3. आगे हाँ? चलो, next question 13 number. लेगा विस्ता question, sum of digit, sum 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 of digit of 2 digit number is 8. sum of digit of 2 digit number is 8. and the difference of digit difference of digit is 2 is 2 and if the number is smaller than 50 then find that number या तो then what is that number या तो then what is the 2 digit number आपको जोडी लीखना है वो लीखो चलो, एक 2 digit number है तो student 2 digit number के अंदर एक unit digit होती है दूसरी 10th digit या एकप नीशन है 10th नीशन होती है सब्रोग में लेग सब्रोग में लेग सब्रणा पड़ेगा unit digit या तो एक्स युणीट या ती एकम फिर क्या नहीं है कि 10th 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 इस एक्वाल तो वाल बराबर शुडर चलो, हमें पता नहीं है कोन बढ़ा है युणीट बढ़ा है कि 10th समढ़ा है चिंता करने की कोई जरूरा नहीं है बराबरे चलो, मैंने काम कटो ओरीजिनल नमबर नहीं बना लेगा चलो फर्स्ट लाइन पड़ो तो क्या है वाई digit का जो प्लॉस है वो कितना होता है वाई एक तो अब लोग यह एक्वेशन बढ़ा है वाई एक्स प्लॉस समढ़ा है इस इक्वेशन बना दो डायरेक्ट सॉलिशन कलो दूसरा क्या है वाई एड़ डिप्रेंस अप डिजिट इस तो तो अब लोग बना दे एक्स माइनस य इस इक्वेशन टाक्स मेटर अफ एलिमिनिशन से सॉलिशन कर दे य वाई वाई होगे गए 2x is equal to 10 डेरपोर x is equal to क्या है वाई 5 दूसरा है x के ओपर से y फाई करें तो x plus y is equal to 8 तो 5 plus y is equal to 8 डेरपोर y is equal to क्या है वाई 3 या लगे दो दो टूदिजिट नमबर बन सकते कितने बैए 2-2, एक कुन सा बनेगा बैए देखो, कभे 5 को आगी रखे, तो इक नमबर क्या बनेगा? 53, और 3 को आगी रखे, तो क्या बनेगा 95, बरबाद दो नमबर बनेगे, हमें बता नहीं है, कभे युनित में कौन है, टेंस में कौन है, ये तो अवारे सिर्फ इनको जोड़के हम लोग नंबर बनाएं तुमारें दो नंबर बन सकते हैं एक बन सकता है 53 दूसरा बन सकता है कौन सा बैए 35 वाट क्वेशन के अंदर कुछ प्रेजन है देखो क्वेशन के अंदर क्या है नहीं बैए सब्सक्राइब कि उपर से गया है चलो 1440 नंबर आई-मट करो मैंनी टाइम यह पेपर में आ चुका है बराबन बहुत सारी बाहत लास्ट पाल साल की पेपर देख लो चार बार आपको देखने को मिलेगा लिगओ दू सम औ नहीं साफ डू नूंबर इस फिपटी पिड़्याद इंद दिफर दैंद कर, बिलेख पेपर दू इंद इंद देंद दिफर्स-स दो अडन then which is the larger number, which is the larger number among, E-M-O-N-G, among these two numbers, these two numbers, एर की दो नमबर है, दो नो का प्लस कितना होता है बही, पचास, डिरेक की शीशन बना है बही, क्या है का दो नो का प्लस पचास है तो, X plus Y is equal to 50, दोनों का प्लस कितना होता है, बहीं 12, तो X minus Y is equal to 12, इसका solution कर ले, य बाई बाई प्लस, 2X is equal to 62, therefore X is equal to, क्या बनेगा बही, 31, यह आपका bigger नमबर है, बट सपोज पेपर में smaller नमबर पूछाओ, तो value find कर लेते हैं, कभे 31 plus Y is equal to 50, therefore Y is equal to 50 minus 31, यह बाई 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 बीगर नमबर पूछे, तो 31 आंसर स्मोलर नमबर पूछे, तो 19 आंसर, करकि जब्दी ऐसा question आए, ऐसे क्या बना देने, दो equation solution find कर लो, आपको आंसर मिल जाए, बरबरे, चलो, इसके बाद का जो 15 नमबर है, वो most IMP है, और यह कैसे करें, किसी को सिखाना मार, बरबरे बाई, किसी को सिखाने का नहीं है, विस ये वीडियो, आप लोग किसी को, अगर श्टूडन को सेंट नहीं करो, आपके सिवाए, किसी को नहीं आना ची, अगर आप लोग सेंट कर दोगे, सभी स्टूडन को यह MC क्यों आ जाएगा, समझ गए, और guaranteed, मेरी guarantee है, बरड के अंदर, ये 50 नमबर आने वाला है, आने वाला है, आने वाला है, इतना समझ रोग, मैं आपको shortcut सिखाऊंगा, आप ओरली इसका एरिया फाइंट कर पाऊंगा, बट, दुश्मन को पचाड ना है, क्या होना जे, कुछ अपने दंदे की monopoly होनी जे, आपके भी कुछ monopoly होनी जे, ऐसा नहीं कि सारे फ्रेंड को सेंट कर दिया वीडियो, कल की वीडियो में मैंने देखा है, बहुत सारे लोगों ने दूसरों को सेंट टिया, आज का वीडियो सेंट नहीं होना जी, ये एक मार्के mcq के लिए, बराबरे तो लिखो क्विशन, what is the area, what is the area of a triangle, of a triangle formed by, formed by x-axis, x-axis and x-minus y is equal to 8. बराबरे श्टूडन, कभें इसका area क्या मनेगा, अगर finite करने जाए, तो x-axis और y-axis, दोनों, एक दूसरे को क्या करते हैं श्टूडन, इंटर सेंट करते हैं, करते भी नहीं करते ही मैं, और आपके पास, जो इक्वेशन है, x-y, is equal to 5 इक्वेशन हैं, ए, ये जो इक्वेशन है, वो इक्वेशन किसका है वाई, तो इह हाईपोड्यूनियस का इक्वेशन है, कर्ण, ये लाइपोड्यूनियस का इक्वेशन, यानिकि इसके उपर से, जो वाई का इक्वेशन आएगा, और x का इक्वेशन आएगा, वो दुनों होगे, अब समढ़ों, कैसे इक्वेशन आएगा, तो इक्वेशन के सामने जो वैल्यू है, वो x का इंटर्सेप्शन है, y का इंटर्सेप्शन है, आपने आवेशन हमाँ पड़वाली कोई जरूर न थी, अब एकदम शॉर्ट कट मैथड, कि ऐसा एमसी क्यू ब्लेंग प्रिव फॉर्स पेपर में आगे, य क्या घरेंगे, आपके इक्वेशन के दर सामने एक वैल्यू है, वो कितनी वैल्यू है, एक इतनी वैल्यू है, तो डाइरेक्ट क्या रिखेंगे, चलो एरिया पर राइ एपी एक है, एक इसी ये ट्राइकल बन गया, तो आबि वीएक बिस्की एक इतनी अपना गेखेंगे, आपी व स्जी क्या बनेगा व corresponds बेद्वेक्द, एजो वैल्यू है फ्र्स प वंट वनेगे बिस्की एट, झालनेखंगे, एक गनके मेंगों आजा है, ख़ली स्कील थि आया कि लिए आया तो क्या करेंगे जबी एक क्विश्वन आए कोई उद्धी का यूज करने का नहीं है यह वेल्यू को उठाकर दोनों का मुट्लिप्लाय करना है बनपोन 2 से सपोज चलो यहां पर 10 हो तो अंसर क्या है यहां पर क्या रखेंगे 10 मुट्लिप्लाय है 10 तू से कटका तो 5 तो कितना अंसर हैगा 50 कितना हैगा बैए सपोज इजा 12 हो कितना हो बाज में करड़ालो एकस माइनस वाइस इकवर टू 10 लेके करड़ालो तो याद रहेगा जन्दी से एकस माइनस वाइस इकवर टू 12 हो तो कितना अंसर हैगा 72 कितना हैगा बैए बलो आप कर सकते हो गाला के अंदर हैं क्यों में का पर है बैए गाला के अंदर है येवाल है कि टेन हो तो कितना अंसर आएगा तो फाइज हाग 10,10 फाइज हा 50 विडियो सेंट हो साथ तो क्या नहीं सिखाओगे वरोसा निये मुझे आपको विडियो सेंट हो साथ तो क्या नहीं सिखाओगे तो राल अभी जैसे आए वैसे थोड़ी देर के बाद विडियो सेंट हो जाएगे चला नेक्स विश्वन है अमारा लेखो 16 नंबर वह भी आई एमपी है लेखो is equation 2x plus y 2x plus y is equal to 10 2x plus y is equal to 10 and 3x plus ky is equal to at then k is not equal to blank many times paper में आ चुका है तब जब भी linear equation के अंदर आपको ये k के बढ़ने में mcd का कोई भी लेकर हो समता है अगर not equal to k क्या रखोंगे ऐसे रखोंगे a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 यही रखना है और suppose equal to यहापर between में क्या रखोंगे equal to value रखो तो चाब एवन अपन a2 2 upon 3 is not equal to 5 upon k चारो cross multiply कर दे तो क्या रखोंगे रखोंगे is not equal to 5 multiply 3 यानि की 15 therefore k is not equal to 15 upon 2 therefore k is not equal to 7.5 अगर 50 नवर को लिखो तो भी राइट आइसर है 7.5 लिखो तो भी राइट आइसर है क्लियर शुड़न समझ में आ गया सॉल्यूशन फाइट कर लो बाई वीडियो बाट लंबा हो चुका है मैंने देखा नहीं है आज इतना रखते हैं कल आगे सॉल्यूशन करेंगे वन आवर से ज्यादा होगी गुडबाई शुड़न टेक केर